Hello guys, welcome back to education IQ. I hope आप सब अच्छे होंगे। तो आज का जो हमारा द हिंदू editorial आर्टिकल है वो है the importance of constitutional punctuality. अब पंक्चुअलिटी का मतलब आप सबको पता होगा, पंक्चुअलिटी का मतलब होता है किसी भी काम को सही टाइम पे करना, मतलब जो टाइम है उसी टाइम पे उसको करना, उसको बोलते हैं पंक्चुअलिटी। तो क्या लिखा हुआ है, the importance of constitutional punctuality. तो इसका मतलब क्या हुआ, मतलब कॉन्स्टिट्यूशन में जो भी लिखा हुआ है उसको सही तरीके से करना, सही टाइम पे करना। अब इस आर्टिकल के अंदर में क्या लिखा हुआ है, एक एक लाइन को मैं हिंदी में पढ़ाऊँगा, कोई भी डिफ़िकल्ट वर्ड, कोई भी इंपॉर्टेंट टर्म आएगी उसको मैं आपको साथ साथ में लिखवाता चलूँगा और बताता चलूँगा। तो आप लोग एक नोटबुक लेके भी बैठ सकते हो, कोई भी अगर डिफ़िकल्ट वर्ड मीनिंग आएगा उसको आप लोग नोट भी कर सकते हो। एक बार आप मेरे से इसको पढ़ लो, उसके बाद जाके TELEGRAM लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उसको जाके आप लोग सब्सक्राइब कर लो, वहाँ से आपको PDF मिल जाएगा। PDF मैंने अपना बनाया हुआ है, उसमें जो भी डिफ़िकल्ट वर्ड हैं, इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं, उनको मैंने हाईलाइट किया हुआ है आपके लिए स्पेशली। वहीं से मैं आपको पढ़ाऊँगा, उस आर्टिकल को आप लोग पढ़ लेना। सेम आर्टिकल है जो द हिंदू में होता है, बस उसको मैंने अपनी PDF फॉर्म में कन्वर्ट किया हुआ है। तो जिन बच्चों को भी द हिंदू पढ़ने में डिफ़िकल्टी आती है, काफ़ी टाइम कंज्यूमिंग लगता है, दो दो तीन तीन घंटे लग जाते हैं, वो एक बार मेरे से पढ़ लो, उसके बाद जाके इसको खुद से पढ़ लो, आपको दो तीन मिनट में जो है वो आर्टिकल समझ में आ जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं आज का द hindu editorial, अपनी PDF से पढ़ाऊँगा मैं। तो चलते हैं सीधे द हिंदू की तरफ। तो क्या लिखा हुआ है, Recently, the Tamil Nadu Legislative Assembly passed a resolution seeking to provide for a time frame for governors to act on bill passed by the state legislature. तो इसका मतलब क्या है, रिसेंटली जो तमिलनाडु का लेजिस्लेटिव असेंबली है ना, उन्होंने एक रेजोल्यूशन को पास किया। सीकिंग मतलब, सीकिंग का मतलब होता है किसी चीज़ के लिए प्रयास करना। तो उन्होंने क्या प्रयास किया कि हम लोग क्या करेंगे, to provide for a time frame, मतलब एक टाइम फ्रेम, एक टाइम लिमिट रखेंगे for governors to act on the bill passed by the state legislature. मतलब एक टाइम लिमिट रखेंगे जिसके अंदर में जो गवर्नर है उसको एक्ट करना पड़ेगा जो भी बिल स्टेट लेजिस्लेचर पास करेगा। तो आपको पता है आजकल क्या चल रहा है कि जो स्टेट लेजिस्लेचर है ना, वहाँ पे जो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली है वहाँ पे जो है वो बिल को पास हो जाते हैं, लेकिन जब वो गवर्नर के पास जाते हैं उनके एक्सेंट के लिए, उनकी सहमति के लिए, तो गवर्नर क्या करता है, उनको एक्सेंट नहीं देता है, ठीक है, उसको विदहोल्ड करके रखता है काफ़ी लंबे समय तक। तो इसी कारण तमिलनाडु की जो लेजिस्लेटिव असेंबली है उन्होंने एक बिल पास किया कि हम लोग क्या करेंगे, एक टाइम फ्रेम देंगे गवर्नर को और विद इन उस टाइम फ्रेम के अंदर गवर्नर को जो है वो एक्सेंट देना पड़ेगा बिल को। उसके बाद क्या है, The motivation that the governor of Tamil Nadu, uh, the motivation was that the governor of Tamil Nadu R N Ravi had withheld assent to as many as 13 bill passed by the Tamil Nadu Legislative Assembly. तो इन्होंने ऐसा क्यों किया, इसका मोटिवेशन उनको यहीं से मिला कि जो तमिलनाडु के जो गवर्नर है ना रवि जी, उन्होंने क्या किया, विदहोल्ड करके रखा है एक्सेंट को लगभग तेरह बिल्स को। जो लेजिस्लेटिव असेंबली है तमिलनाडु की, उन्होंने तेरह बिल को पास किया है और उन बिल्स को जो है, जो वहाँ के गवर्नर है रवि जी, उन्होंने जो है वो विदहोल्ड करके रखा है, उनको एक्सेंट नहीं दिया है। इसीलिए जो तमिलनाडु की जो लेजिस्लेटिव असेंबली है वो ऐसा बिल लेके आए हैं जिसके थ्रू जो है वो एक टाइम फ्रेम रखा जाएगा, विद इन उस टाइम फ्रेम के अंदर गवर्नर को जो है वो एक्ट करना पड़ेगा। Last week, the Supreme Court of India, while disposing of a case filed by the state of Telangana against the governor, uh, Tamilisai, remarked that governors should not sit over bills indefinitely. तो पिछले हफ्ते सुप्रीम कोर्ट ने एक बिल को डिस्पोज ऑफ किया। डिस्पोज ऑफ का मतलब होता है बिल का निपटारा करना, ख़त्म किया। और जो किया था स्टेट ऑफ जो तेलंगाना है, उन्होंने अपने गवर्नर के खिलाफ उसको किया था, ये केस था। तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने क्या बोला कि गवर्नर को जो है वो इनडेफिनेटली टाइम के लिए, मतलब इनडेफिनेटली का मतलब होता है कि बहुत लंबा मतलब टाइम जिसकी कोई लिमिट ही ना हो, तो गवर्नर्स को जो है वो अपने पास बिल्स को नहीं रखना चाहिए इनडेफिनेटली, उनको जो है वो उनको एक्सेंट देना चाहिए, ठीक है, विद इन टाइम फ्रेम। तो सुप्रीम कोर्ट का भी यही कहना है कि गवर्नर को जो है ना वो लंबे समय तक बिल्स को अपने पास नहीं रखना चाहिए। उसके बाद क्या है, taking this sentiment further, the idea of constitutional punctuality need not to be restricted to gubernatorial offices alone. अब ये ग्यूबरनेटोरियल ऑफिसेस कौन से होते हैं, जो गवर्नर ऑफिसेस हैं उनको बोलते हैं ग्यूबरनेटोरियल ऑफिसेस। अब इसका मतलब क्या है, अब ये जो सेंटीमेंट है ये हम बात कर रहे हैं, अगर हम इसको फर्दर आगे लेके जाएँ ना, तो ये जो आइडिया है ना कॉन्स्टिट्यूशनल पंक्चुअलिटी का, मतलब सही टाइम पे सही काम को करना जो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर लिखा हुआ है, उसको सिर्फ गवर्नर तक हमें सीमित नहीं रखना चाहिए, और भी ऐसी कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज़ हैं जिसको हमें देखना चाहिए, ठीक है। सिर्फ गवर्नर तक ये सीमित नहीं रहना चाहिए, आथर का कहना है, इसीलिए उन्होंने लिखा हुआ है ग्यूबरनेटोरियल ऑफिसेस जो कि होते हैं गवर्नर ऑफिसेस। उसके बाद क्या है, All constitutional high offices including those of the President of India and speakers of assembly must suo motu evolve guidelines to discharge duties in a time bound manner. तो आगे आथर ने क्या लिखा हुआ है कि जितने भी जो बड़े-बड़े ऑफिसेस हैं, जैसे प्रेसिडेंट का ऑफिस है, स्पीकर है असेंबलीज के, उनको मस्ट सुओ मोटू, सुओ मोटू होता है मतलब खुद से किसी एक्शन को लेना, अपने से एक्शन को लेना, विदाउट मतलब बाहर की कोई इन्वॉल्वमेंट ना हो, और अपनी मर्जी से किसी चीज़ के एक्शन को लेना, उनको क्या करना चाहिए, सुओ मोटू करने चाहिए, इवॉल्व गाइडलाइंस, मतलब कुछ गाइडलाइंस लेके आना चाहिए to discharge duties in a time bound manner, ताकि वो अपनी जो ड्यूटीज़ हैं उनको एक टाइम फ्रेम के अंदर जो है उनको डिस्चार्ज कर सके, उनको निभा सके। तो उसके लिए भी उन्होंने ये बोला है ऑथर ने, प्रेसिडेंट के लिए और जो बड़े-बड़े ऑफिसेस होल्ड करते हैं। उसके बाद क्या है, In the resolution bill passed by on April 10, 2023, the Tamil Nadu Legislative Assembly urged the union governor, uh, government and president to advise the governor to decide on the bill passed by the state legislator within a reasonable time period. तो यही है जो बिल पास हुआ तमिलनाडु लेजिस्लेटिव असेंबली में, उसमें यही कहा हुआ है, मतलब अर्ज किया हुआ है यूनियन गवर्नमेंट को और प्रेसिडेंट को कि वो एडवाइस करे गवर्नर को ताकि वो बिल के ऊपर जो है वो डिसाइड कर सके जो स्टेट लेजिस्लेटिव ने पास किया है एक रीजनेबल टाइम के अंदर। उसमें बहुत ज़्यादा टाइम जो है वो नहीं लगना चाहिए, जो पावर है गवर्नर की उसका मिसयूज़ नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो आगे क्या लिखा हुआ है, the resolution proposed by chief minister M K Stalin argued that it was important to protect the sovereignty of the legislature and ultimately safeguard parliamentary democracy. तो जो चीफ मिनिस्टर हैं उन्होंने यही बोला कि ये बहुत ज़रूरी है कि जो सोवरेनिटी है ना लेजिस्लेचर्स की, मतलब जो सोवरेनिटी का मतलब क्या है, किसी के प्रेशर में काम ना करना, इंडिपेंडेंटली काम करना, जिसमें मतलब थर्ड पार्टी का हाथ ना हो, उसको बोलते हैं सोवरेनिटी। तो जो सोवरेनिटी है ना लेजिस्लेचर्स की, वो, उसको क्या है हमें प्रोटेक्ट करना है, वो बहुत ज़रूरी है, इंपॉर्टेंट है, और सेफगार्ड करना है हमारी पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी को। उसके बाद क्या है, सब्सिक्वेंटली, उसके बाद क्या हुआ, सब्सिक्वेंटली का मतलब होता है उसके बाद क्या हुआ, the chief ministers of Tamil Nadu wrote to his counterparts in other opposition rule state and encourage them to pass similar resolutions in their assemblies. तो जो चीफ मिनिस्टर से तमिलनाडु के, उसके बाद उन्होंने क्या किया, जो उनके सिमिलर काउंटर पार्ट है, मतलब जो बाकी देशों में जो चीफ मिनिस्टर हैं उनको उन्होंने राइट किया, उनको एक लेटर लिखा और इनको भी एनकरेज किया कि आप जो है वो ऐसे ही रेजोल्यूशन लेके आओ जैसे हम लोग तमिलनाडु लेजिस्लेटिव असेंबली में लेके आए हैं। So far the chief minister of Delhi, Kerala and West Bengal have express their support for the resolution and its underlying principles. तो उसका सपोर्ट भी मिला है, जो दिल्ली है, जो केरल है और जो वेस्ट बंगाल है, उन्होंने इस चीज़ को सपोर्ट दिखाया है कि हम लोग भी जो है वो ऐसे रेजोल्यूशन लेके आएंगे। In the case of Telangana, the state had already filed a writ petition seeking direction from the Supreme Court to the governor to decide on the bill passed by the assembly in a timely manner. तो जो तेलंगाना है उसने ऑलरेडी एक रिट पिटीशन फाइल की हुई है और उन्होंने सुप्रीम कोर्ट को बोला है कि आप लोग जो है वो गवर्नर को डायरेक्शन दीजिए ताकि वो डिसाइड कर सके बिल्स के ऊपर, उनको एक्सेंट दे सके एक टाइमली फ्रेम मैनर में। मतलब वही बोला हुआ है जो मैं ऊपर बात कर रहा था, उन्होंने भी यही बोला है तेलंगाना गवर्नमेंट ने कि हमें जो है मतलब एक टाइम पीरियड के अंदर गवर्नर को जो है वो एक्सेंट देना चाहिए बिल को। Looking at this developments, it would be fair to say that the time has come to evolve a new constitutional architecture that would deliver on the demands for a time bound constitutional delivery mechanism. तो ये जो डेवलपमेंट्स हो रही है ना, इनको देख के मतलब ये ऐसा लगता है, ये कहना सही होगा, it would fair to say that time has come to evolve a new constitutional architecture. मतलब अभी टाइम आ गया कि हमें एक न्यू कॉन्स्टिट्यूशनल आर्किटेक्चर को तैयार करना चाहिए, मतलब इवॉल्व करना चाहिए, डेवलप करना चाहिए, That would deliver on the demands for a time bound constitutional delivery mechanism, मतलब जो काम करता हो टाइम बाउंड डिलीवरी मैकेनिज्म पे, मतलब एक टाइम पीरियड के अंदर जो है वो हर काम जो है वो होना चाहिए, अनलिमिटेड टाइम जो है वो किसी चीज़ को भी नहीं दिया जाएगा। उसके बाद क्या है, इवॉल्विंग कॉन्स्टिट्यूशनल स्कीम। इवॉल्विंग का मतलब क्या होता है, चेंज होती हुई constitutional scheme. When the constitution was adopted in the consequence of independence from British rule, some of the sovereign functions were retained for the sake of continuity in governance. तो जब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन को अडॉप्ट किया गया, ठीक है, जैसे ही हमें ब्रिटिश लोगों से इंडिपेंडेंस मिली, तो कुछ जो सॉवरन फंक्शन थे ना, सॉवरन मतलब इंडिपेंडेंट फंक्शन जिसमें कोई थर्ड पार्टी का हाथ ना हो, उनको रिटेन किया गया for the sake of continuity in governance, ताकि जो कॉन्टिन्यूटी है ना गवर्नेंस में उसको बरकरार रखा जाए उसकी भलाई के लिए। As such, there was no time fixed for various authorities to discharge duties that arose out of the constitutional scheme. तो ऐसी मतलब कोई भी टाइम लिमिट जो है ना वो सेट नहीं की गई थी वेरियस अथॉरिटीज़ के लिए, मतलब बहुत सारी अथॉरिटीज़ थी जिनके लिए कोई टाइम लिमिट सेट नहीं की गई थी कि उनको कब तक जो है वो अपनी ड्यूटी निभानी है, उनको कितना टाइम दिया जाएगा, ठीक है। That arose out of the constitutional scheme, जो कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है तो उनमें कोई टाइम फ्रेम जो है वो फिक्स नहीं किया गया था, जो कि करना बहुत ज़रूरी था। उसके बाद क्या है, it may also be understood that the drafters of the constitutions in their contemporaneous wisdom. अब कॉन्टेम्परेनियस का मतलब क्या, उस टाइम पे जो उनकी बुद्धिमत्ता थी, जो उनकी समझदारी थी, तो it may be also understood, मतलब इसको हम लोग समझ सकते हैं कि जो ड्राफ्टर्स थे ना कॉन्स्टिट्यूशन के, उन्होंने इन देयर कॉन्टेम्परेनियस विजडम, मतलब उस टाइम पे उनको जितना ज्ञान था, expected Raj Bhavans to be nominated with those who would discharge sovereign duties beyond the confines of political parties, partisanship. Partisanship का मतलब क्या होता है, पक्षपात करना या फिर किसी के साथ मिलजुल के काम करने की कोशिश करना, ठीक है, मतलब किसी का जो है वो सहारा लेना, और मेन आप इसको बोलोगे कि पक्षपात करना मतलब कुछ गफला करने की कोशिश करना। तो मतलब ये जो ड्राफ्टर थे ना कॉन्स्टिट्यूशन के, इन्होंने क्या किया, इन्होंने एक्सपेक्ट किया कि जो राजभवन्स है ना टू बी नॉमिनेटेड, राजभवन्स मतलब जो गवर्नर्स का जो रहने का होता है ना उसको बोलते हैं राजभवन्स। तो राजभवन्स यहाँ पे गवर्नर को ही इंडिकेट किया हुआ है। तो उनको क्या किया जाएगा, नॉमिनेट किया जाएगा उन लोगों के साथ जो अपनी डिस्चार्ज करेंगे अपनी सॉवरन ड्यूटीज़ को beyond the confines of political partisanship, मतलब वो कोई पक्षपात नहीं करेंगे और अपनी जो ड्यूटीज़ हैं वो पूरी ईमानदारी के साथ निभाएंगे। लेकिन ये किसका एक्सपेक्टेशन थी, जो ड्राफ्टर्स थे कॉन्स्टिट्यूशन के। लेकिन आपको पता है कि ऐसा नहीं होता है। आपको पता है जो गवर्नर जो डिसीजन लेता है ना उसमें गवर्नमेंट का बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस माना जाता है, क्योंकि जो गवर्नमेंट होती है वही तो गवर्नर को जो है वो बनाती है, वो तो सेंट्रल गवर्नमेंट का ही पार्ट होता है ना एक किस्म का, तो उसमें काफ़ी इन्फ्लुएंस होता है गवर्नर का। लेकिन उनका ये, उनकी ये एक्सपेक्टेशन नहीं थी। जो तो क्या लिखा हुआ है, आर्टिकल 200 of the constitution as it stands today limits the option before the governor to give assent to bill sent by the legislature. तो जो आर्टिकल 200 है ना कॉन्स्टिट्यूशन का, वो लिमिट करता है, मतलब एक सीमा रख करता है, एक हद करता है। लिमिट का मतलब होता है कुछ रेस्ट्रिक्शंस रखना, जो पावर्स है गवर्नर की, जो एक्सेंट देता है वो बिल को, ठीक है, उसमें कुछ मतलब लिमिट रखता है। उसमें वो क्या कर सकता है, वो विदहोल्ड कर सकता है एक्सेंट को, रिजर्व कर सकता है एक्सेंट को for the consideration of the president. तो उसके पास मतलब ऑप्शंस हैं, वो विदहोल्ड भी कर सकता है एक्सेंट को और मतलब रोक सकता है एक्सेंट को कि बिल को एक्सेंट नहीं देगा, या फिर प्रेसिडेंट के कंसिडरेशन के लिए भी बेच सकता है। तो आर्टिकल 200 के अंदर में ये सब लिखा हुआ है। उसके बाद क्या है, तो the nub of the story is that governors have wrongly understood the function to grant assent to have endued them with some discretionary responsibility. Endued का मतलब होता है कोई चीज़ देना, टू गिव। तो नब का मतलब होता है समरी, किसी चीज़ का सार। तो इस पूरे इशू का सार ये है कि जो गवर्नर्स है ना, उन्होंने गलत समझ लिया है, have wrongly understood the function to grant assent to have endued them with some discretionary responsibility. अब ये डिस्क्रिशनरी क्या होता है, मतलब अपनी मर्जी से काम करना, अपनी मनमानी करना। तो जो गवर्नर्स है ना, उन्होंने ये जो एक्सेंट मतलब उनको पावर दी हुई है ना कि आप एक्सेंट दोगे बिल को, उन्होंने उसको गलत अंडरस्टूड कर लिया है और उन्होंने ये समझा है कि वो उन्हें एक डिस्क्रिशनरी रिस्पॉन्सिबिलिटी देती है कि वो अपनी मनमर्जी से काम करेंगे, लेकिन ऐसा नहीं है। उनको कुछ टाइम फ्रेम के अंदर जो है वो बिल जो है उसको एक्सेंट दे देना चाहिए। उसके बाद क्या लिखा हुआ है, However, the direct import of the word used in the constitutional as well as composite reading of the debates in the Constitutional Assembly, this portion, this portion of Constitution was deliberated and subsequently adopted portrays an altogether different interpretation. लेकिन जो मतलब however the direct import of the word used in the constitution as well as composite reading, लेकिन जो मतलब वर्ड यूज हुए हैं ना कॉन्स्टिट्यूशन में, ठीक है, और जो कॉन्स्टिट्यूशन असेंबलीज में जो डिबेट्स होती थी वहाँ पे जो वर्ड यूज होते थे वो हमें ना पोर्टेस का मतलब होता है देना, वो हमें एक डिफरेंट इंटरप्रिटेशन देते हैं। मतलब अगर आप वहाँ से देखोगे तो इस चीज़ का मीनिंग अलग है। इस चीज़ का मीनिंग ये नहीं है कि गवर्नर जो है वो अपनी मर्जी से जो है वो एक्सेंट देगा, बहुत लंबा टाइम लेगा बिल को एक्सेंट देने में, मतलब डिस्क्रिशनरी पावर का यूज़ करेगा। अगर आप कॉन्स्टिट्यूशन की डिबेट देखोगे, कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली की, और कॉन्स्टिट्यूशन में जो वर्ड यूज़ हुए हैं ना, तो इस चीज़ का मतलब अलग है। गवर्नर जो है इसको अपनी मनमर्जी से यूज़ कर रहे हैं और गलत तरीके से यूज़ कर रहे हैं। The original draft article 175 moved for the discussion in 1949 read as follows. तो जो आर्टिकल, अ, 175 है ना, जो डिस्कशन के लिए लाया गया था 1945 में, वो क्या बोलता है, provided that where there is only one house of the legislature and the bill has been passed by that house, the governor may in his discretion return the bill together with a message requesting that the house will reconsider the bill.
तो ये क्या बोलता है कि जो बिल जो है जहाँ पे एक ही हाउस होगा, अगर वो पास करेगा और वो गवर्नर के पास जाएगा एक्सेंट के लिए, तो गवर्नर वहाँ पे अपनी डिस्क्रिशनरी पावर का यूज़ कर सकता है और रिटर्न कर सकता है बिल को, और एक मैसेज दे सकता है कि आप लोग जो है वो इसको रिकंसीडर करो। कॉन्स्टिट्यूशन जो मतलब जो लेजिस्लेटिव असेंबलीज हैं उनको बोल सकता है कि आप लोग जो है इस बिल को रिकंसीडर करो। While moving and the amendment to this article on July 30 1945, फिर इसका अम-, मतलब जब अमेंडमेंट हुआ जुलाई 30 1949 को, तो जो मिस्टर अंबेडकर हैं उन्होंने क्या बोला, there can be no room for the governor acting on discretion and recommended removing the phrase the governor in his discretion. तो जब इसके ऊपर डिस्कशन हुई तो भीमराव अंबेडकर ने बोला कि ऐसा नहीं है कि गवर्नर जो है वो अपनी डि-, मतलब डिस्क्रिशनरी पावर का यूज़ करेगा, उसकी डिस्क्रिशनरी पावर के लिए कोई भी जगह नहीं है। और उसने ये रिकमेंड किया भीमराव अंबेडकर ने कि ये जो फ्रेज है ना the governor in his discretion, इसको रिमूव करने के लिए बोला, उसने सजेस्ट किया, किसने, भीमराव अंबेडकर ने। Therefore, the final article adopted by the Constitutional Assembly and embedded in the constitutionally explicitly negates any discretionary power. और जो फाइनल आर्टिकल इसके बाद जो अडॉप्ट किया गया ना, एंड एम्बेडेड का मतलब होता है लेना या फिर अडॉप्ट करना कॉन्स्टिट्यूशन में, एक्सप्लिसिटली का मतलब होता है क्लियरली, उसने क्लियरली नेगेट्स किया, नेगेट्स का मतलब होता है डिनाई करना। एनी डिस्क्रिशनरी पावर मतलब कोई भी डिस्क्रिशनरी पावर जो है वो गवर्नर के पास नहीं है, वो अपनी मनमर्जी से काम जो है वो नहीं कर सकता है। The position has been fortified by a 7 judge bench of the Supreme Court in Shamsher Singh versus ANR versus State of Punjab. और ये जो पोजीशन है ना इसको फर्दर फोर्टिफाइड किया गया, मतलब दोबारा इसका निर्माण किया गया। 7 जज जो बेंच थी सुप्रीम कोर्ट की, उन्होंने क्या बोला, where it was held that the discretion of the governor is extremely limited. जो डिस्क्रिशनरी पावर है ना गवर्नर की वो काफ़ी लिमिटेड है। And even such a rare case shall act in a manner that is it is not detrimental to the interest of the state. लेकिन कुछ केसेस में वो अपनी डिस्क्रिशन पावर का यूज़ कर सकता है, लेकिन इस तरीके से यूज़ करेगा इन सच ए मैनर जो कि डेट्रीमेंटल ना हो। डेट्रीमेंटल का मतलब होता है हार्मफुल ना हो स्टेट के इंटरेस्ट के लिए, मतलब स्टेट को उससे कोई भी हार्म जो है वो नहीं होना चाहिए। तो उसके बाद क्या है, furthermore the Supreme Court has repeatedly held that governor shall only act on the aid and advice of the Council of Ministers. और जो सुप्रीम कोर्ट है ना उसने बार बार ये भी, ये भी बोला है कि गवर्नर जो है उसको एक्ट करना होता है जो हमारे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स हैं उनके एडवाइस पे। Moreover, the simple and plain reading of article is sufficient to show the show how the meaning of the phrase withhold assent therefrom has been, uh, willfully misinterpreted to mean holding back the bill and act which is colloquially referred to as pocket veto. लेकिन क्या है, आ, जो मतलब अगर हम लोग सिंपल और एक प्लेन रीडिंग करेंगे ना इस आर्टिकल की, तो हमें सीधे सीधे क्या पता चलेगा कि ये जो फ्रेड है ना withhold assent therefrom has been wilfully misinterpreted, इसको मिस इंटरप्रेट किया गया है, मतलब गलत तरीके से यूज़ किया गया है और इसको क्या मीनिंग निकाला गया है, to hold the hold back the bill, मतलब बिल को होल्ड बैक करना, अपने पास रखना, and act which is colloquially refer to as pocket veto. Colloquially मतलब होता है अगर हम उसको आसान शब्दों में बोले ना तो उसको हम लोग बोलते हैं पॉकेट वीटो, जिसका जो है वो गलत इंटरप्रिटेशन किया गया है। मतलब गवर्नर क्या करता है, किसी भी बिल को जो है वो एक्सेंट नहीं देता है। There can be nothing further from constitutional reality and literary meaning. तो कॉन्स्टिट्यूशनल रियलिटी और मतलब कॉन्स्टिट्यूशन की जो रियलिटी है ना उससे हमने बिल्कुल भी जो है वो इससे मैच नहीं करती है। There can be nothing further from constitutional reality and literary meaning, मतलब कॉन्स्टिट्यूशनल रियलिटी और लिटरेरी मीनिंग से इसका कोई लेना देना नहीं है। उसके बाद क्या है, any straightforward reading of withholding assent can only mean to return the bill and not to hold back. अगर आप लोग स्ट्रेट फॉरवर्ड मतलब सीधे तरीके से अगर आप लोग रीडिंग करोगे ना तो विद होल्डिंग एक्सेंट का मीनिंग क्या है, बिल को रिटर्न करना। इसका मतलब ये नहीं है कि बिल को होल्ड बैक करके रखना, अपने पास ही रखना और ना उसको एक्सेंट देना। The problem is accentuated. Accentuated का मीनिंग अगर आपको लिखना है तो आप लिख सकते हो। असेंटुएटेड का मतलब होता है टू एम्फसाइज समथिंग, मतलब किसी चीज़ पे जोर देना या फिर टू मेक समथिंग ईजियर या फिर किसी चीज़ को आसान करना। तो the problem is accentuated as there is no time limited prescribe to return the bill. तो ये जो ये जो प्रॉब्लम है ना, इस पे ज़्यादा जोर इसीलिए दिया जाता है क्योंकि कोई भी जो है ना टाइम लिमिट सेट नहीं दी की गई है कि कब तक जो है वो रिटर्न करेगा bill governor. And such governor have considered themselves to be an unaccountable to the principles of time bound governors. और जो हमारे गवर्नर्स भी हैं ना वो अपने आप को अनअकाउंटेबल मानते हैं, मतलब उनकी कोई भी जवाबदेही नहीं है कि कब तक जो है वो रिटर्न करेंगे बिल को, कितना टाइम उनके पास है। उसके बाद क्या है, time bound governance. Time bound मतलब विद इन टाइम लिमिट के अंदर किसी चीज़ को पूरा करना। Other jurisdictions where similar powers have been bestowed showed a starkly different picture. Bestowed का मतलब क्या होता है, अगर आपको लिखना है लिख सकते हो। बेस्टोड का मतलब होता है प्रोवाइड करना। तो और भी जो जुरिडिक्शंस हैं, यूरिडिक्शंस हैं, मतलब जहाँ पे फैसले लिए जाते हैं, जहाँ पे सिमिलर पावर्स दी गई हैं, प्रोवाइड की गई हैं। बेस्टोड का मतलब होता है देना। Show a starkly different picture. Starkly का मतलब होता है क्लियरली, वहाँ पे हमें एक अलग ही पिक्चर दिखेगी। In the United Kingdom there has been no royal, एक सेकेंड एक सेकेंड यार, थोड़ा सा PDF जो है वो आगे पीछे हो गया, मैं इसको लेके आता हूँ। तो जैसे हम लोग किसकी बात कर रहे हैं, यूके। तो यूके के अंदर ना there has been no royal veto since 708। UK के अंदर कोई भी रॉयल वीटो नहीं है अगर हम 1708 से बात करें। When the assent to the Scottish militia bill was vetoed by Queen Anne. तो मतलब ऐसी कोई भी रॉयल वीटो जो है ना वो यूके के पास नहीं है जैसी हमारे पास है। Whereas in the United States there is a time limit of ten days for the president to give assent or veto to a bill. और अगर हम लोग यूनाइटेड स्टेट्स के बात बात करें तो उनके पास दस दिन होते हैं प्रेसिडेंट के पास, उसके अंदर में उसको जो है वो एक्सेंट देना होता है बिल को। If the president does not sign or vetoes the bill within the time it automatically became senate. अगर प्रेसिडेंट जो है वो एक्सेंट नहीं देता है बिल को तो वो ऑटोमेटिकली एक्ट बन जाएगा दस दिन के अंदर अंदर। उसके बाद क्या है, If the president vetoes and returns the bill to the Congress or Senate, then both the chambers of the Congress must override the veto for it to become a law. तो अगर ये जो बिल है उसको वापस दिया जाता है कांग्रेस को, तो कांग्रेस के पास भी मतलब कांग्रेस मतलब जो यू, यू जो अपना यूनाइटेड स्टेट्स है, जो उसकी पार्लियामेंट है, तो वो उसको ओवरराइड कर सकती है और उसको सीधे सीधे जो है वो लॉ बना सकती है। तो इंडिया जैसी हालत कहीं पे भी नहीं है। Over time matters involving an inexplicable delays in exercising powers by various authorities have been brought under the ambit of judicial review by constitutional courts. तो अगर हम लोग थोड़े समय की बात करें ना, तो जिनमें matters involving and inexplicable, inexplicable मतलब जिसको आप लोग एक्सप्लेन नहीं कर सकते हो, तो जहाँ पे भी मतलब डिले हुआ है बिल को मतलब एक्सेंट देने में डिले हुआ है, तो उसको जो है ना वो सुप्रीम कोर्ट ने अपने कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स में जो है उनको देखा गया है। Has been brought under the ambit, ambit का मतलब होता है limit of judicial review by constitutional courts, मतलब उनको रिव्यू किया है कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट ने। अगर हम लोग ओवर दी टाइम बात करें तो अगर कोई गवर्नर जो है वो बिल को एक्सेंट नहीं दे रहा है तो हमारे जो कोर्ट्स हैं उन्होंने उसको देखा है, रिव्यू किया है। दी सुप्रीम कोर्ट, उसके हम लोग कुछ एग्जाम्पल्स देखेंगे। The Supreme Court in Keisham Singh versus Honorable Speaker Manipur issued a writ of mandamus to the Speaker of Meghalaya Legislative Assembly to decide on the disqualification petitions under the tenth schedule of the Constitution within a period of four weeks. तो जो स्पीकर है ना मेघालय को, उनको सुप्रीम कोर्ट ने मतलब रिट जारी की थी मैंडमस की और बोला था कि आप लोग जो, आप लोगों को जो है वो मतलब डिसाइड करना है, गवर्नर को डिसाइड करना है। उनको चार हफ्ते का टाइम दिया था, चार दिन के अंदर जो है इसके मतलब जो डिस्क्वालिफिकेशन है वहाँ के जो मेंबर्स की, उनको आपको चार दिन के अंदर जो है वो डिसाइड करना है। तो अभी जो सुप्रीम कोर्ट है ना वो भी इसमें बढ़ चढ़ के हिस्सा ले रही है, क्योंकि देख रही है कि काफ़ी ज़्यादा जो है ना इसका गलत यूज़ किया जा रहा है। उसके बाद क्या है, in a case filed by the state of Telangana in against the governor, the Supreme Court found it fit to highlight the spirit of article 200। तो अभी तेलंगाना में जो मतलब केस हुआ था उसमें भी सुप्रीम कोर्ट ने मतलब आर्टिकल जो 200 है उसको सही ठहराया। While disposing of the case, जब उसने मतलब कोस केस का निपटारा किया और अप्रैल 24 2023 को the court acknowledge that the words in the article 200 as soon as possible after the presentation of the bill held significant constitutional content that governor should necessarily bear this in mind. तो क्या है, तो मतलब इसमें यही बोला गया कि सुप्रीम कोर्ट ने यही बोला कि जो वोट्स हैं ना 200 के, वो यही बोलते हैं कि जैसे ही गवर्नर को बिल दिया जाएगा तो उसको जो है ना विद इन टाइम लिमिट के अंदर जो है वो इसके ऊपर जो है वो एक्शन लेना चाहिए। As such, it would appropriate for various constitutional authorities such as governor exercising powers under Article 200 and speakers acting as quasi-judicial tribunals under 10th schedule to evolve strict time frame and avoid unnecessary delays. तो यही लिखा हुआ है कि जो हमारे गवर्नर्स हैं या फिर जो हमारे स्पीकर्स हैं उनको क्या करना चाहिए, मतलब जिनको उनको क्या करना चाहिए, एक स्ट्रिक्ट टाइम फ्रेम बनाना चाहिए और उस, उस मतलब बिल को उसी टाइम के अंदर जो है वो उसके ऊपर एक्शन लेना चाहिए। अननेसेसरली जो डिले होता है ना बिल को एक्शन देने में वो नहीं होना चाहिए। Only such an approach will advance the constitutional scheme and safeguard the will of the people exercise through the legislature. इसी अप्रोच के थ्रू हम लोग क्या कर सकते हैं, जो हमारी कॉन-, अ, हमारी कॉन्स्टिट्यूशनल स्कीम है उसका पालन कर सकते हैं और सेफगार्ड कर सकते हैं, सुरक्षित कर सकते हैं people exercise through the legislature, the will of the people, uh, exercise through the legislature. तो जो मतलब मर्जी है लोगों की थ्रू दी लेजिस्लेचर। तो ये था आज का द हिंदू editorial आर्टिकल। एक एक लाइन को मैंने एक्सप्लेन कर दिया है। अब आप आ-, जाके इसको PDF में आपको TELEGRAM में प्रोवाइड कर दूंगा, एक बार जाके आप इसको खुद से रीड कर देना। चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकॉन को दबा देना ताकि जब भी मेरा नेक्स्ट वीडियो आएगा आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो सब्सक्राइब करो, लाइक करो। जय हिंद।